नमस्कार, आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने इस official YouTube channel SSG Gurukul पर। तो साथियों, UPSSSC pet 2022 और UPSSSC pet 2023 से जो भी भर्तियां निकली हैं और उन भर्तियों का पूरा विवरण यहां पर जारी किया गया है कि किस भर्ती में कितने विद्यार्थियों को यहां पर बुलाया गया है, है ना। तो ग्राम पंचायत अधिकारी, जैसे यहां पर आप देख पा रहे होंगे, इधर आपका पेट 2022 से निकाली गई भर्ती और उसमें टोटल आवेदकों की संख्या, और यहां पर पेट 2023 की भर्ती और इसमें टोटल आवेदकों की संख्या। और मैं आपको पहले बता चुका हूं कि सबसे पहले पेट 2022 के विज्ञापन से शुरुआत का विज्ञापन, जो विज्ञापन सबसे पहले आया है उस विज्ञापन पर सबसे जल्दी एग्जाम होगा, और पेट 2023 का जो विज्ञापन होंगे, है ना, उनसे जो एग्जाम होगा वो आपका सबसे बाद में होगा। यानी कि जैसे क्रमानुसार आपका दिया गया है वैसे ही क्रमानुसार विज्ञापन संख्या 1 2 3 4 ऐसे करते करते आपका एग्जाम, है ना, जारी किया जाएगा। एग्जाम कैलेंडर सितंबर के बता चुके हैं, सितंबर के लास्ट वीक में या अक्टूबर के प्रथम सप्ताह से ये एग्जाम शुरू करवाने, है ना, शुरू हो जाएंगे। आपके पास कैलेंडर हो सकता है कि अगस्त में आ जाए, नहीं तो जुलाई के लास्ट में ही आ सकता है। देखिए भाई, ये पेट 2023 के अभी इसमें राजस्व लेखपाल और बहुत सारे जो क्या नाम है विज्ञापन है वो जारी किए जाने हैं। पेट 2023 से भी और भी बहुत सारे विज्ञापन आएंगे। पेट 2024 के बारे में सोचा जा रहा है, मंथन किया जा रहा है, है ना, कि इसका जो नोटिफिकेशन है वो कब दिया जाए, तो शायद अगस्त में वो भी आ जाएगा। तो ग्राम पंचायत अधिकारी के टोटल चौदह सौ अड़सठ पद हैं, है ना, जिसमें टोटल तीन लाख बयासी हजार, है ना, आ, हाँ, तीन लाख बयासी हजार लोगों ने आवेदन किया था, ठीक है। फिर इसके बाद एक्सरे टेक्नीशियन तीन सौ बयासी पद है, इकाई दस सैकड़ा हजार दस हजार लाख, ठीक है। तो एक्सरे टेक्नीशियन तीन सौ बयासी पद है, है ना, एक तो सुबह कम दिख रहा है हमको, है ना। एक्सरे टेक्नीशियन तीन सौ बयासी पद है, दो हजार सात सौ तैंतालीस लोगों ने आवेदन किया। दंत स्वास्थ्य विज्ञानी दो सौ अट्ठासी पद, मात्र पांच सौ बयालीस लोगों ने आवेदन किया। जो स्पेसिफाइड वैकेंसी होती है, है ना, जो स्पेशल वैकेंसी होती है उसमें पेट का कट ऑफ कोई मैटर नहीं करता है, क्योंकि अगर एक नंबर भी होता तो सबको बुलाया जाता है। प्रवर्तन कांस्टेबल चार सौ सतहत्तर ना वैकेंसी, इसमें टोटल पचास हजार एक सौ छियालीस लोगों ने आवेदन किया है और संभवतः सभी को बुलाया जाएगा, है ना। और इसमें कोई आ, कोई स्पेशल क्वालिफिकेशन नहीं थी, लेकिन लोगों ने प्रवर्तन कांस्टेबल बहुत कम भरा है, ठीक है। तो अकाउंटेंट की बात की जाए, लेखा परीक्षक सहायक लेखाकार की पांच सौ तीस वैकेंसी, छह हजार पांच सौ संतानवे लोगों ने क्या कि आवेदन किया। नेत्र परीक्षण अधिकारी एक सौ सत्तावन लोगों ने की वैकेंसी थी, सत्रह सौ अस्सी लोगों ने भरा। जूनियर असिस्टेंट पचपन सौ बारह वैकेंसी, है ना, टोटल दो लाख छियालीस हजार तीन सौ नवासी लोगों ने भरा भिन्न भिन्न विभागों से। आशुलिपिक यानी स्टेनोग्राफर की वैकेंसी तीन सौ तैंतीस पद आए थे, पच्चीस हजार आठ सौ तेरह लोगों ने भरा। फॉरेस्ट गार्ड की सात सौ नौ पदों पर फिर से वैकेंसी जारी की गई, इसके बारे में बता भी चुके थे कि नवासी हजार सात सौ पंचानवे लोगों ने, है ना, इसको भरा था। नक्शा नवीस एवं मानचित्रक दो सौ तिरासी वैकेंसी और सत्रह हजार सात सौ चौरानवे लोगों ने आवेदन किया।
फिर बात करते हैं भेषजिक आयुर्वेदिक की, ठीक है ना। होम्योपैथी भेषजिक आयुर्वेदिक ये अभी अभी हाल ही में जारी की गई है। इसमें अभी तक सिर्फ 1213 लोगों ने आवेदन किया है। इसके पहले भेषजिक आयुर्वेदिक है ना, तो 1002 पद पर जारी की गई थी, जिसमें टोटल 2748 लोगों ने आवेदन किया था। स्टोर कीपर में 200 पद निकले थे, बयालीस हजार चार सौ पैंसठ लोगों ने आवेदन किया। इसमें फिर से अकाउंटेंट की पोस्ट निकली है ना 1828 पदों पर, जिसमें 5174 लोगों ने आवेदन किया। जूनियर असिस्टेंट जिसमें खाद्य और आयुष दोनों को शामिल किया जाए, 417 वैकेंसी पर चार हजार सात सौ छप्पन लोगों ने आवेदन, तीन सौ इकसठ वैकेंसी पर दो हजार दो सौ छियानवे लोगों ने मात्र आवेदन किया। सचिव श्रेणी जो, जो एक सौ चौंतीस पदों पर था, पचपन हजार पांच सौ सत्तावन लोगों ने आवेदन किया। इसका सिलेबस जैसे पता चल जाएगा मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। एजीटीए की बात की जाए तो तीन हजार चार सौ छियालीस पद है, है ना, अड़तीस हजार एक सौ नब्बे लोगों ने फॉर्म भरा और सबको बुलाए जाने की संभावना है प्रबल। अवर अभियंता सिविल 4016 पद थे, सत्ताईस हजार नौ सौ तिहत्तर लोगों ने फॉर्म भरा। होम्योपैथी भेषजी की बता चुका हूं, बारह सौ तेरह लोगों ने अभी तक फॉर्म भरा है तीन सौ संतानवे पदों पर। तो ये है पूरा। और एग्जाम डेट की बता चुका हूं कि ऐसे एग्जाम आएगा आपका। सबसे पहले ग्राम पंचायत अधिकारी, इसके बाद जूनियर असिस्टेंट है ना, प्रवर्त, इसके बाद प्रवर्तन कांस्टेबल, फिर जूनियर असिस्टेंट, फिर फॉरेस्ट गार्ड, ये पेट 2022 से, और फिर यहाँ पर इस प्रकार से चालू होगा जूनियर असिस्टेंट का यहाँ पे, फिर अकाउंटेंट का, फिर जूनियर असिस्टेंट का, फिर सचिव श्रेणी, फिर एजीटीए। मतलब अभी आपको यहाँ वाली जो वैकेंसी है वो मार्च वार्च में इसका एग्जाम आयोजित कराया जा सकता है, ठीक है ना। तो बाकी फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम, फॉरेस्ट गार्ड का जो बैच है, जूनियर असिस्टेंट का बैच है, ग्राम पंचायत अधिकारी का बैच है। ग्राम पंचायत अधिकारी पर अभी आ, ऑफर चल रहा है, है ना, अगले तीन दिन के लिए VPO double nine code use करेंगे तो पंचायती राज विशेष का कोर्स जो है वो मात्र निन्यानवे रुपए का हो जाएगा और ग्राम पंचायत अधिकारी का कोर्स मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में हो जाएगा। तो वीपीओ निन्यानवे अगर आप कूपन कोड यूज करेंगे। बाकी प्रवर्तन कांस्टेबल का कोर्स हमारे यहाँ चल रहा है, जूनियर असिस्टेंट चल रहा है, है ना, फॉरेस्ट गार्ड चल रहा है, ठीक है। अभी इसमें हम लोग सचिव श्रेणी का ग्रेड का जब सिलेबस पता चल जाएगा तो आपको बता दिया जाएगा। एजीटीए का भी क्लास नहीं चल रहा है, ठीक है ना, और क्या नाम है, जल्द ही हम लोग अकाउंटेंट का कोर्स हो सकता है शुरू करें, ठीक है ना। तो SSG GURUKUL का एप्लीकेशन आपके पास होना चाहिए और आपके पास बैच भी होना चाहिए हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन लेने के लिए। धन्यवाद।